हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में एंथनी सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक MUJHE MARA ANTHONY NE का पहला भाग। संजय गुप्ता पेश करते हैं MUJHE MARA ANTHONY NE। मगर इतिहास गवाह है कि एंथनी किसी को अकारण नहीं मारता। हाँ, मैं भी जानता हूँ एंथनी, अपराध की जिन यातनाओं ने तुम्हें पैदा किया तुम किसी दूसरे को वैसी यातना कैसे दे सकते हो? लेकिन शायद कुछ लोग ऐसा समझते थे। सभी लोग एक ही समय पर डाक बंगले पर पहुँच गए हैं। हम सभी की चर्चा का विषय एक ही है, एक जिंदा मुर्दा जिसे बहुत कम लोगों ने देखा और उसे देखने वाले अधिकांश लोगों ने उसे आखिरी बार ही देखा, क्योंकि वो मुर्दा जिन्हें दिखता है उनमें से किसी को जिंदा छोड़ता ही नहीं। हम चारों भी उसी के सताए हुए हैं। हम चारों को मारने में उसने कोई कसर नहीं रख छोड़ी थी, किंतु भाग्यवश हम बच गए और अब हम चारों अपने संयुक्त प्रयासों से उस मुर्दे को मौत देने की प्लानिंग के लिए यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। लेकिन जैकी, क्या तुम हवा को पकड़ सकते हो? उसे मार सकते हो? मुर्दा एंथनी एक आत्मा है, हवा है, उसे तो देखना ही मुश्किल है, फिर पकड़ना तो बहुत दूर की बात है। ढूंढो तो भगवान भी मिल जाते हैं हीरा लाल, तुमने शायद ये कहावत नहीं सुनी। तुम बताओ उसे कहाँ पर ढूंढेंगे, कैसे मारेंगे? इसलिए तो तुमको इकट्ठा किया है। देखो, हम सब वो भाग्यशाली लोग हैं जो एंथनी को देखने के बाद भी जिंदा हैं। मैं चाहता हूं कि हम में से प्रत्येक व्यक्ति एंथनी से अपनी अपनी टक्कर की कहानी हमें सुनाए। उससे क्या होगा? लड़ाई से पूर्व अगर दुश्मन की शक्ति व कमजोरियों का पता हो तो वो लड़ाई आसान हो जाती है। हमें ये कहानियां ध्यानपूर्वक सुननी होंगी। मैं इन कहानियों से एंथनी की शक्तियों व उसकी कमजोरियों के विषय में जानना चाहता हूँ। उसके बाद हम अपनी आगे की रणनीति तय करेंगे। प्लान तो अच्छा है, हाँ, लेकिन अगर कामयाब हो जाए तब। हमारा प्लान ज़रूर कामयाब होगा। सबसे पहले कहानी कठोर सिंह यादव सुनाएगा, थुंगप्पा सुनाएगा या मैं हीरालाल? मैं सुनाता हूँ। थंगप्पा, थुंगप्पा, तुम? ठीक है सुनाओ, मगर ध्यान रहे कहानी इतनी दक्षता से कहनी है कि सुनने वाले की आंखों के आगे हूबहू घटना की फिल्म ही बन जानी चाहिए। ठीक है, तो मैं अपने बचपन से शुरू करता हूँ जब मैंने अपनी कक्षा के सबसे होनहार छात्र को क्लास में फर्स्ट आने पर मेडल मिलते देखा। उसे मेडल मिलते देख मैं ईर्ष्या से जल उठा। ये मेडल मुझे मिलता तो कितना अच्छा होता। लेकिन मैं जानता था कि उसे वो मेडल ऐसे ही नहीं मिल गया था। उसके पीछे उसकी जी तोड़ मेहनत थी। उसकी तरह 24 घंटों में से 16-17 घंटे किताबों व स्टडी में डूबा डूबा रहना मेरे वश में नहीं था। लेकिन मेडल तो मैं पाना ही चाहता था। मेडल का नशा मुझ पर दिनों दिन बढ़ रहा था, एक जुनून की तरह। हम्म, मेडल दिमाग में घुस गया है, पढ़ाई नहीं घुस रही, लानत है।
मेडल पाना चाहते हो? शिक्षा का अनादर करके मेडल नहीं, पैडल मिलता है। नहीं समझे? पैडल मतलब रिक्शा। रिक्शा को पैडल मारकर ही चलाते हैं। मेडल चाहिए तो हाड़ तोड़ मेहनत करना सीखो। लेकिन मेडल की चाहत मेरे खून में रच बस चुकी थी। मुझे वो हर कीमत पर चाहिए था। अव्वलता में क्लास में मेरा नंबर दूसरा है और गिरीश के रहते मैं अव्वल नहीं हो सकता। लेकिन मेरे रहते इस बार ऐसा संभव नहीं होगा। ये छोटा सा पर्चा इस बार गिरीश को अव्वल नहीं रहने देगा। <laughs> हमेशा अव्वल रहने वाला गिरीश नकल करने के अपराध में पकड़ा गया। नहीं सर, मैंने नकल नहीं की। मैं नहीं जानता इसे मेरे डेस्क के नीचे किसने फेंका है। चोर कभी नहीं कहता कि उसने चोरी की है। उस बार मैं अव्वल रहा। गिरीश कहता था कि मैं मेडल नहीं जीत सकता, मगर मैंने मेडल जीता। मेडल मिलने की अनुभूति अद्भुत थी। उसके बाद मैंने मुड़कर नहीं देखा। मैंने स्कूल व कॉलेज के क्षेत्र में अनेक मेडल जीते। विशेष बात यह थी कि कोई भी मेडल मैंने अपनी प्रतिभा या मेहनत के बल पर नहीं जीता था। फिर मेरा सिलेक्शन फौज में हो गया। मेरी नियुक्ति गोरखा राइफल्स बटालियन के कंपनी कमांडर के रूप में हुई। लेफ़्ट, राइट, लेफ़्ट। सियाचिन जैसी देश की सर्वाधिक दुर्गम व बर्फीली चोटियों पर मेरी पोस्टिंग हुई, जहाँ नियंत्रण रेखा को लेकर भारत व पाकिस्तान के बीच तनातनी चलती रहती है। और मैं इस तनातनी का लाभ अपने लाभ के लिए उठाना चाहता था। इस बर्फीले नरक में किस प्रकार से मिल सकता है मेडल? वहाँ पर भी मेडलों के लिए मेरी भूख बढ़ रही थी, मगर मैं जानता था कि मेडल पाने के लिए कोई कारनामा दिखाना पड़ता है, और सैनिक ऐसे कारनामे केवल युद्ध के दौरान ही करते हैं। यहाँ पर दुश्मनों की ओर से यदा कदा गोलियाँ तो चलती रहती हैं, मगर युद्ध जैसे आसार कभी पैदा नहीं होते। तो फिर मेडल कैसे मिलेगा? थंगप्पा मेडल हासिल करना चाहता था। ओ हाँ, मेडल मिल सकता है, बिना युद्ध किए भी। <laughs> ये ये क्या कर रहे हो? जिंग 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 जिंग। हमें क्यों मार रहे हो? आ! तुम पाकिस्तानी हो, आतंकवादी, कश्मीर के समर्थक पाकिस्तानी आतंकवादी, घुसपैठिए। हम गरीब लोग हैं, हमें मत मारो। हमें मारकर तुम्हें क्या मिलेगा? मेडल। जिंग जिंग। वो सचमुच गरीब लड़के थे, उनमें से एक की उम्र तो सिर्फ़ सोलह साल की ही थी। उन्हें मार तो गिराया था, मगर बिना सबूत के उन्हें आतंकवादी साबित करने में मुझे परेशानी हो सकती थी। सियाचिन के रास्ते भारत में प्रवेश एवं दिल्ली की संसद के नक्शे इन्हें आतंकवादी साबित करने में मदद करेंगे। <laughs> दिल्ली में संसद पर किसी बड़े हमले की आशंका पहले से जताई जा रही थी। उन आतंकवादियों का उसी संभावित षड्यंत्र या हमले की कड़ी माना गया। वेलकम कमांडर थुंगप्पा, आपने देश का बहुत बड़ा नुकसान होने से बचा लिया। ये तो मेरी ड्यूटी है सर। मुझे रूपनगर हेडक्वार्टर बुलाया गया और मैं जानता था कि मुझे एक और मेडल मिलने वाला है। सेना के पद पर यह मेरा पहला पदक होगा। <laughs> समारोह में एक बड़ा, बड़ी गड़बड़ होते होते रह गई। वो मेडल उसे मत दीजिए, उसे मत दीजिए। सरकार, यह आदमी खूनी है। उसने मेरे तीन बेटों और उसके निर्दोष दोस्तों को मारा है। बूढ़े बाप को समारोह से निकाल दिया गया। यह अन्याय है साहब, इस खूनी को मेडल नहीं, मौत मिलनी चाहिए। अपने आतंकवादी बेटों की मौत से यह पागल हो गया सर। मुझे मेडल दे दिया गया। आखिर मैं एक मेडल और पाने में सफल रहा। वो रात मेरे लिए भारी थी। आ, कौन है?
एक काले बदशकल गंदे कौवे ने मेरे रूम में प्रवेश किया। का अरे कौवा, हुश, हट, निकल बाहर। कौवा मेरे सिर के चक्कर लगाने लगा। हट, हुश, का अरे मेरा मेडल। अंधेरे में कोई खड़ा था। कौन कौन है वहाँ? का इसे जवाब दो एंथनी कि तुम कौन हो। अंधेरे में कोई खड़ा था। प्रिंस कह रहा है कि मैं तुम्हें तुम्हारे प्रश्न का उत्तर दूँ तो उत्तर देने का तरीका शायद तुम्हें पसंद नहीं आएगा। शरीफ लोग यूँ तो अपना परिचय हाथ मिलाकर या नमस्ते के साथ देते हैं, मगर तुम जैसे शैतानों को परिचय देने का यही तरीका सही है। मुझे एंथनी कहते हैं, एंथनी गुंजाल्विस। वो कौआ प्रिंस है, मेरा खास मुँह लगा है तो कौआ, लेकिन मेरे सुख दुख का असली साथी यही है। मैं बाद में आता हूँ, मगर उससे पहले, मगर मुझसे पहले ये आता है। इस बक्से को खोलो। ओ, क्या है उस बक्से में? मेडल? ढेर सारे मेडल्स। इनमें से मक्कारी, धोखेबाजी और खून की गंध आती महसूस हो रही है। शायद तू ठीक कहता है। जो इंसान एक मेडल पाने के लिए कई निर्दोष व मासूम लोगों को अपनी बंदूक का निशाना बना सकता है, उसने इन कई मेडल्स का पाने के लिए न जाने किस किस पर क्या क्या अत्याचारी अपराध किए होंगे। एक अपराध और सही, भले ही इसके लिए मुझे कोई मेडल नहीं मिलेगा। ओह, ये तो हम पर ही गोलियाँ चलाने लगा। प्रिंस, तू पीछे हट जा, क्योंकि कोई भी गोली तुझे हाजी हानि पहुँचा सकती है। मेरा तो ये गोली, मेरा तो ये गोलियाँ क्या बिगाड़ेंगी। शाबाश, और गोलियाँ चला, क्योंकि निशाने पर तेरे ये मेडल्स ही हैं। जिंग जिंग, क्लिक क्लिक। तेरी स्टेनगन गोलियों की मैगजीन के खाली हो जाने का ऐलान कर रही है थुंगप्पा, मगर तू मेरा जिस्म जिंदगी से खाली नहीं कर पाया। था इसका रहस्य समझा? मुर्दे को कोई मौत नहीं मार सकती। आज तूने मेडल नहीं थुंगप्पा, अपनी मौत को गले लगाया है, और ये मौत तुझे मैं दूंगा। कहाँ? आज तेरे मेडलों की भूख हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। नहीं आ, आ। मुर्दे एंथनी ने मेरी लाश को ले जाकर कब्रिस्तान में उस बूढ़े पिता के कदमों में डाल दिया। लो बाबा, यही है ना वो हत्यारा जिसे सीमा पर देश की रक्षा के लिए तैनात किया गया था, मगर जिसने मेडल पाने के लिए सीमा को निर्दोषों के खून से रंग दिया। हाँ हाँ, यही है वो हत्यारा। मेरे बच्चे हिंदुस्तानी थे, उन्हें पाकिस्तानी कहकर गोली मारी गई। मैं न्याय की तलाश में यहाँ आया था, जो मुझे नहीं मिला। किसी ने तुम्हारे बारे में बताया कि अगर तुम मिल गए तो मुझे इंसाफ भी मिल जाएगा। तुम्हारी तलाश में मैंने शहर के एक एक कब्रिस्तान में तुम्हें पुकारा, अंधेरी गलियों में तुम्हारा नाम ले लेकर चीखता फिरा। तुम मुझे मिल गए और आज इंसाफ भी मिल गया। आज मेरे बच्चों की आत्माओं को भी शांति मिल गई होगी। मुर्दा भी लौट गया। जुर्म का अंत देखकर मेरी आत्मा को भी शांति मिल जाती है प्रिंस। मुर्दा मुझे मुर्दा समझकर चला गया था, लेकिन मैं अभी मरा नहीं था। मैं जल्दी ही होश में आ गया। अगर मुर्दे को पता चल गया कि मैं भी जिंदा हूँ तो वो फिर लौट आएगा मुझे मुर्दा बनाने। उसके डर के कारण मैं वापस ड्यूटी पर नहीं लौट सका और आज तक छुपता फिर रहा हूँ। तो तुम इस प्रकार बचे एंथनी के हाथों मौत पाने से।
हाँ, लेकिन आज तक उससे बदला लेने की चाहत सीने में हार्ट अटैक पैदा कर रही है। मुर्दे को जब तक मार नहीं दूँगा, मुझे चैन नहीं मिलेगा। तसल्ली रखो, हम उसे ज़रूर मारेंगे। हम उसे मारने के लिए यहाँ इकट्ठा हुए हैं। अब कहानी कौन सुनाएगा? मैं सुनाता हूँ। कठोर सिंह यादव? ठीक है, सुनाओ। मेरा नाम कठोर सिंह यादव है। पहले मैं एक अखाड़ा चलाता था। बाद में मैंने एक सिक्योरिटी कंपनी खोल ली। हाँ ठीक है, वहीं पर लगा दो। मेरी कंपनी काफ़ी मुनाफा बटोर रही थी, क्योंकि हर बड़ी या छोटी कंपनी को गार्ड्स चाहिए होते हैं। दस गार्ड्स? ठीक है, भेज दूँगा। पहले तो मुझे केवल अपने शहर की कंपनियों से ही गार्ड्स के ऑर्डर मिलते थे, फिर देश भर से मिलने लगे। ठीक है, बम्बई, दिल्ली और मद्रास में गार्ड्स चाहिए, मिल जाएँगे। देश में मेरी कंपनी का बेहतर पब्लिसिटी का ऐसा असर पड़ा कि गार्ड्स की भर्ती के लिए ऑर्डर विदेशों से भी आने लगे। ब्रिटेन के लिए? गुड। उस दिन सबसे बड़ा ऑर्डर अमेरिका से मिला। दस हज़ार गार्ड्स? ओके मैं मैं कोशिश करता हूँ, मगर वास्तव में इन गार्ड्स की ज़रूरत अमेरिकी फ़ौज को थी। ओह, तो ज़रूरत फ़ौज में है। यस। उसने समझाया कि अमेरिकी लोगों को सेना में भर्ती करने पर ज़्यादा वेतन देना पड़ता है, जबकि भारतीय लोग उनकी अपेक्षा बहुत सस्ते में मिल जाते हैं। विदेशों में जाकर नौकरी करने वालों की यहाँ पर कोई कमी नहीं है मिस्टर ब्राउन। आपको जितने सैनिक चाहिए वो आसानी से मिल जाएँगे, बस मेरा कमीशन थोड़ा ज़्यादा होगा। अमेरिकी सेना में भर्ती और बढ़िया वेतन का लालच बहुत से युवाओं को मेरे ऑफ़िस में खींच लाया। फिलहाल मिस्टर ब्राउन इंटरव्यू के आधार पर भर्ती ये करेंगे। देश के कोने कोने से आए सैकड़ों नवयुवकों की भर्ती की गई। मैं सिलेक्ट हो गया। अब मेरी माँ के सपने पूरे हो जाएँगे, साथ में अपने भी। ओए, डॉलर कमाएँगे, डॉलर। मगर वास्तविकता कुछ और थी। <laughs> बेवकूफ़ लोग, उनको पता ही नहीं कि अमेरिकी सरकार ऐसे लोगों को सेना में भर्ती नहीं कर रही, बल्कि बल्कि उन्हें फांस रही है। बख्तावर सिंह मेरी सिक्योरिटी कंपनी का चीफ था और मेरा वफादार भी। बख्तावर, तू मेरी बात नहीं समझाना। <laughs> इधर आ, समझाता हूँ। ये देख, हज़ारों डॉलर। ऐसे ही डॉलर उन लोगों को भी मिलेंगे जिन्हें अमेरिकी सेना में भर्ती किया जा रहा है, मगर ये उनके भाग्य पर निर्भर है, क्योंकि वास्तव में होगा ये कि उन सैनिकों को युद्धग्रस्त क्षेत्रों या देशों में भेजा जाएगा, जैसे इराक, अफगानिस्तान, फिलिस्तीन इत्यादि, जहाँ युद्ध होता है वहाँ पर गोलियाँ चलती हैं और जहाँ पर गोलियाँ चलती हैं वहाँ पर बेहिसाब लाशें गिरती हैं। गोलियाँ नाम पता पूछकर नहीं लगती, उनका काम होता है सिर्फ मारना। अमेरिकी सरकार के इससे दो फायदे होंगे। एक तो अपने नागरिकों की भर्ती न करके वो अपने वह उनके ज़्यादा वेतन पर खर्च होने वाला अपना पैसा बचा रही है। दूसरे अपने नागरिकों को भी सैनिकों के रूप में युद्ध में झोंकने से बचा रही है। <laughs> इसे कहते हैं एक पंथ दो काज। और इससे हमें भी मिलेंगे हज़ारों डॉलर। सब कुछ अच्छा ही अच्छा चल रहा था। गड़बड़ उस वक्त शुरू हुई। हमारे बच्चों को विदेशी सेना में भर्ती के लिए भेजते समय तुमने बताया नहीं था कि उनको डिस्टर्ब क्षेत्रों में ड्यूटी करने के लिए भेजा जाएगा?
युद्ध में शहीद का दर्जा देकर हमारे बच्चों का सामान अमेरिकियों ने वापस भेज दिया है और साथ में ये कुछ डॉलर भीख की तरह हमारी झोली में डाल दिए हैं। हमारे गरीब बच्चे अपनी जान देने नहीं, हम लोगों के लिए अपने परिवार के लिए थोड़ा सा पैसा कमाने विदेश गए थे, मगर वहाँ जाकर उनको क्या मिला? मौत। वहाँ से उनके शव तक नहीं भेजे गए, क्योंकि उसमें काफ़ी पैसा खर्च होता। उनका वहीं पर सामूहिक दाह संस्कार कर दिया गया। तुम भी इस सारे पार्श्विक कांड में शामिल होने से जुर्म से बच नहीं सकते। बख्तावर सिंह समय पर नहीं पहुँच जाता तो लोग मेरे ऑफ़िस के साथ साथ मुझे भी तोड़ डालते। खबरदार, गोली चला दूँगा। ये बात तो सच है कि हमने भर्ती होने वाले युवकों को असलियत नहीं बताई थी, जबकि हमें पता थी। हाँ हाँ हमने किसी को भेजने के लिए ज़बरदस्ती नहीं की थी। फिर अगर तुम्हारे बच्चों को वहाँ का वातावरण पसंद नहीं आया तो वो वापस लौट आते। हमने कोई गलत काम नहीं किया। हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, तुम्हें सज़ा भुगतनी होगी। भाग जाओ। तुम्हें सुनाई नहीं पड़ा? दफ़ा हो जाए यहाँ से। आ, हाँ, ताकि हम भी ये ऑफ़िस बंद करके यहाँ से दफ़ा हो जाएँ। तुमने नौकरियों को नहीं, कई जिंदगियों को विदेशियों के हाथों बेचा है। तुम यहाँ से दफ़ा हो गए तो ज़िंदा रहोगे, और ज़िंदा रहोगे तो इस खूनी धंधे को फिर से शुरू कर दोगे, क्योंकि चोरी चोरी से चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए, ऐसी कहावत झूठ नहीं बनी है। ये लो, इस कागज़ पर अपने परिवार वालों के नाम पते लिख दो, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम्हारे घर वालों को तुम्हारी लाशें भी ना मिल सके। अपने कौए की मदद से प्रिंस एक बड़ी सी गठरी उठा लाया। ले आया प्रिंस, मुझे तेरा ही इंतज़ार था। वर्दियाँ इन लोगों को दे दो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं MUJHE MARA ANTHONY के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।